Hey guys, welcome to a new video. कुछ दिनों से एक पिक्चर वायरल हो रहा है social media पर, जहां पे Albert नाम की एक ओल्ड लग्जरी बस दिख रहा है, जहां पे लिखा है लंदन टू कोलकाता और दावा किया जा रहा है कि उस जमाने में कोलकाता से लंदन तक ये बस सर्विस हुआ करता था। और आप में से कई सारे लोग मुझे टेक्स्ट किया कि इसके बारे में थोड़ा डिटेल्स में बताने के लिए, क्योंकि ये काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है London to Kolkata bus service. आप लोगों को बता दूं ये काफ़ी मुश्किल का काम है इतने पुराने ज़माने की इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करने में, वो भी जिस टॉपिक के बारे में ज़्यादा जानकारी कहीं पर भी अवेलेबल नहीं है। लेकिन फिर भी इसके रिलेटेड कुछ जानकारी मैंने हासिल किया है और वो सारी इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। दोस्तों, पिक्चर में जो दावा किया जा रहा है London to Kolkata bus service, वो बिल्कुल सच है, लेकिन जो साल और डेट बताया जा रहा है वो गलत भी हो सकता है। ये बस सर्विस कब चालू हुआ था और कब तक चली थी, इसका एग्जैक्टली कोई साल और डेट नहीं है। 1950 से लेकर 1960 के बीच ये बस सर्विस चालू हुआ था, लेकिन एग्जैक्टली डेट का पता नहीं। 1950 मतलब सिर्फ 3 साल हुआ था हमारे देश को आज़ाद हुए। और हम सबको पता है कि ब्रिटिश ने 200 साल राज करने के बाद ब्रिटेन और India के बीच काफ़ी गहरा इम्पैक्ट पड़ गया था। और India के अंदर ब्रिटेन का जो मेन इंपॉर्टेंट सिटी था वो कोलकाता ही था, जिसे ब्रिटिश ने ही 3 गांव को मिलाकर बिल्कुल लंदन की तरह ही तैयार किया था। और आप लोगों को बता दूं, कोलकाता एंड लंदन के बीच काफ़ी कुछ मेल है। आज की कोलकाता तब कैलकाटा नाम से जाना जाता था, जो इंग्लैंड का ही एसेंट है। कहा जा रहा है कि ये बस सर्विस 15 अप्रैल 1957 में शुरू हुआ था लंदन के विक्टोरिया कोच स्टेशन से, एंड 5 जून 1957 में ये बस कोलकाता में आ गया था। मतलब कि करीब 51 डेज के अंदर ही Albert नाम की ये बस अपना सफर पूरा कर लिया था। Albert नाम की ये बस लंदन से कोलकाता के बीच कई सारे देश होकर गुजरती थी और सफर करने वाले पैसेंजर्स को कई सारे देश की कई सारे अलग अलग कल्चर को एक्सपीरियंस करने के लिए मिला एक ही सिंगल जर्नी में। मतलब एक बार टिकट खरीद के बैठ गए बस, उसके बाद सफर शुरू। ना अलग अलग देश की अलग अलग पासपोर्ट, ना कोई डॉक्यूमेंट्स और ना ही कोई हेडेक, सिर्फ और सिर्फ सफर का ही मजा। ये बस इंग्लैंड से होकर Belgium, West Germany, Austria, Yugoslavia, Bulgaria, Turkey, Iran, Afghanistan, Pakistan और India के अंदर आके न्यू दिल्ली, Agra, Allahabad, Banaras होके फाइनली कोलकाता 51 डेज की जर्नी, जिसका टिकट प्राइस था 85 पाउंड्स, मतलब आज की तारीख में 8100 रुपए। जो Albert नाम की बस थी वो कोई नॉर्मल बस नहीं था। तब के ज़माने में ये एक लग्जरी बस हुआ करता था। बस में सफ़र करने वाले लोगों को लग्जरियस फैसिलिटीज़ प्रोवाइड किया जाता था, लाइक अलग अलग लोगों के लिए sleeping bunks, radio and tape, music for parties, fan, heater, library और 5 स्टार होटल जैसे खाना। बस में ट्रैवल करने वाले पैसेंजर्स के लिए एक घर से कम नहीं था, वो भी सिर्फ 85 पाउंड में सारे फैसिलिटीज़ इंक्लूड था।
लंदन कोलकाता लंदन ये दुनिया का सबसे लॉन्गेस्ट बस रूट था जिसे Albert bus service ने बुक किया था। ऐसे कोलकाता शहर से जुड़ा हुआ ऐसे कई सारे अननोन बातें हैं जिसे जानकर सच में शॉक्ड लग सकता है। मैं किसी और वीडियो में आप लोगों को जरूर बताऊंगा। सुनने में आया है कि Albert नाम की ये बस करीब 15 बार चली थी और लेट 70s आते आते ये बस सर्विस बंद हो गया। क्या लगता है आपको इस बस सर्विस के बारे में? कमेंट में मुझे जरूर बताएं। मुझे भी जानना है आप लोगों का क्या रिएक्शन है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।